और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम आपको पिरामिड के जरिए घर के कुछ वास्तु संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के बारे में बताएंगे। अगर आपके घर के भूखंड की भुजाएं मुख्य दिशा के समानांतर नहीं हो रही हैं तो ऐसे भूखंड को दिक दोष वाला भूखंड कहते हैं। दिक दोष के अलावा अगर आपके भूखंड में आकार संबंधी कोई भी समस्या है तो इन भूखंड के मध्य में 9, 36, 54 या 81 पिरामिड भूखंड के आकार के हिसाब से दबवाएं। ऐसा करने से आप इन समस्याओं से छुटकारा पाने में समर्थ होंगे। इसके अलावा वीथी शूल समस्या होने पर भूखंड की उस दिशा में 9 पिरामिड लगाएं जहां पर वीथी शूल हो रहा है। यदि भूखंड के समीप से निकले मार्ग भूखंड पर एक तीर की तरह आकृति बनाते हैं तो ये वीथी शूल समस्या कहलाता है। वास्तुशास्त्र में थी चर्चा पिरामिड के जरिए घर के कुछ वास्तु संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के बारे में। उम्मीद है कि आप भी इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।